नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं, हम सब जानते ही हैं कि Collegiom पर लगातार जनता की आवाज़ आप सब बनते जा रहे हैं और आप सभी का जो जिस प्रकार से आप कमेंट लिखते हैं उस प्रकार से आपने सभी ने लिखा है कि नेपोटिज्म नहीं होना चाहिए। भारत एक रिपब्लिक कंट्री है, भारत एक डेमोक्रेटिक कंट्री है और डेमोक्रेसी और रिपब्लिक, ख़ासतौर से रिपब्लिक का जो मतलब है कॉन्स्टिट्यूशन के प्रीएम्बल में, उसका मतलब ही यही होता है कि हमारा हेड जो भी होगा, जो राष्ट्र चलाने वाले लोग हैं वो वंशानुगत नहीं होंगे, वो स्वतंत्र होंगे और जनता के द्वारा किसी भी मैथोलॉजी से चुने जाएंगे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट इस समय लगातार, चूंकि वहाँ Collegiom सिस्टम डेवलप हो चुका है और पूरे देश के लोगों का आरोप है कि दो सौ, कोई दो सौ परिवार कहता है, कोई तीन सौ परिवार कहता है, कोई चार सौ, कोई दो सौ, कोई डेढ़ सौ, कोई सौ परिवार कहता है कि इनके घरों में जज ही पैदा हो रहे हैं और चीफ जस्टिस पैदा हो रहे हैं। दो तीन चीफ जस्टिस तो ऐसे हो लिए हैं जिनकी दूसरी पीढ़ी चीफ जस्टिस हो ली है और तीसरी पीढ़ी आने को तैयार है। ऑनरेबल जस्टिस कानिया इसमें बड़ा इलस्ट्रेशन रहे हैं, जो भारत के पहले चीफ जस्टिस रहे, उनके बेटे भी honourable justice Kania chief justice रहे। ऐसे हमारे देश में बहुत कुछ चल रहा है। मोदी जी की दो हज़ार चौदह में सरकार बनने के बाद उनका जो पहला नारा था वो यही था कि हम वंशा वंशवाद ख़त्म कर देंगे, हम परिवारवाद ख़त्म कर देंगे, भाई भतीजावाद ख़त्म कर देंगे। भाई भतीजावाद के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आई। खासतौर से कांग्रेस जो एक परिवार ने कब्जा करके रखा है, समाजवादी पार्टी परिवार ने कब्जा करके रखा है, लालू प्रसाद यादव की पार्टी परिवार ने कब्जा करके रखा है। ऐसी हमारे देश में कई पार्टियां जिन्होंने परिवार पर परिवार ने जिस पर कब्जा करके रखा है। यहाँ तक कि समाजवादी पार्टी का इलस्ट्रेशन लेंगे तो आठ आठ लोग एक साथ एमपी बन गए और एमएलए, एमपी घर में, और मतलब कोई तहसील, कोई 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 ब्लॉक प्रमुख बन गया तो कोई विधायक बन गया तो कोई सांसद बन गया तो कोई राज्यसभा चला गया। मतलब घर में जो भी पैदा हो रहा है वो एक पॉलिटिशियन जन्मजात पैदा हो रहा है। माँ के गर्भ में अभिमन्यु की तरह वो सीख कर आया। आप सोच सकते हैं कि महाभारत काल का समय अभी भी चल रहा है और अभिमन्यु अभी पैदा हो रहे हैं, जो कि भेदना जन्म माँ के पेट से सीख कर आए। ये आज की आधुनिक रिपब्लिक भारत की ये खास बात है। क्या आज भी ऐसा चल रहा है? तो इसके खिलाफ भारतीय जनता पार्टी आई, उन्होंने कहना शुरू किया, खासतौर से अमित शाह ने कहना शुरू किया। अमित शाह जी का कहना था कि आप क्या अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मेरा बेटा क्या होगा, या भारतीय जनता पार्टी का आज का जो अध्यक्ष है उसके बाद अध्यक्ष कौन होगा, ये आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। इसलिए मंत्रिपरिषद में परिवारवाद खत्म किया गया, विधायकी में परिवारवाद, हालांकि वो परिवारवाद एकदम ख़त्म करना भारत में मुश्किल काम है, भारतीय जनता पार्टी के लिए भी मुश्किल काम है, क्योंकि जनता भी परिवारवाद में बहुत बड़े स्तर पर लगी रहती है। जनता निर्धारित कर ले कि जिसके परिवार का एक विधायक हो गया, दोबारा हम उसके घर से कैंडिडेट खड़ा होगा तो हम वोट ही नहीं देंगे उसको, लेकिन ऐसा हमारे यहाँ हो नहीं पाता। यही कारण है कि हम जाति प्रथा समाप्त नहीं कर पा रहे हैं। परिवार में जिसने जन्म लिया वो अपनी जाति को पकड़ कर बैठा हुआ है और देश में जो बड़ा अभियान चलाने की आवश्यकता है वो ये है कि वंशानुगत जातियां नहीं होनी चाहिए, वंशानुगत वर्ण व्यवस्था नहीं होनी चाहिए, लेकिन है। तो इन परिस्थितियों में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ जिस प्रकार से भारत के वाइस प्रेसिडेंट जी ने कहा और उन्होंने पार्लियामेंट में स्टेटमेंट दे दिया, उसके अलावा चीफ जस्टिस की उपस्थिति में स्टेटमेंट दे दिया, किरण रिजिजू साहब लगातार ये कह ही रहे हैं। फिर सीपीआईएम के भट्टाचार्य जी तो एक प्राइवेट मेंबर बिल ही राज्यसभा में ले आए, हालांकि उसका क्या हुआ अभी कोई निर्णय नहीं हो पा रहा है, लेकिन एक प्राइवेट मेंबर बिल आ गया कि एनजेएसी को दोबारा बहाल किया जाए। खैर, जुडिशरी में सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच इसी प्रकार के मामलों की सुनवाई कर रही थी, वो लगातार बोल ही रही थी। यहाँ तक कि उन्होंने कह दिया कि संविधान के संवैधानिक पदों पर बैठे हुए लोग ये ध्यान रखें कि सुप्रीम कोर्ट ने जो कानून बनाया है वो देश का कानून है, Collegiom लैंड ऑफ लॉ है और इससे देश की छवि खराब हो रही है, इससे उनकी छवि खराब हो रही है, तो छवि खराब करने का काम ना करें। ये उन्होंने स्टेटमेंट दे दिया, दूसरे दिन स्टेटमेंट दे दिया, तो ऐसा कुछ चलता रहा दोनों के बीच में। अभी क्या है कि सुप्रीम कोर्ट के कुछ लॉयर्स, हम सब जानते हैं, जो लोग भी प्रैक्टिशनर फील्ड में होंगे वो भी सब जानते हैं, अपनी खेती अपनी ढपली, अपना मजा अपना अपना बाजा, तो बजाया बजाया नहीं लिया मरोड़, तो वो बजाया तो नहीं बजाया तो अपना मरोड़ लिया। कुल मिलाकर परिवारवाद से Advocates भी पीड़ित नहीं हैं, परिवारवाद से एडवोकेट भी हैं। आप चैम्बर्स की व्यवस्था देख लीजिए कि एक चैम्बर बाबा ने कभी बनाया था या लिया था सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में, आज उनके पोते और पोते नहीं तो रिश्तेदार बैठे हुए हैं। नए लॉयर्स जो एंट्री मार रहे हैं उनको एक चैम्बर तक नसीब होना मुश्किल काम है, वहाँ एक स्थान नसीब होना मुश्किल काम है। यही हाल कोर्ट की हेयरिंग के टाइम पर भी लोगों का कहना है कि आप इलाहाबाद हाई कोर्ट चले जाइए या तमाम तरह के हाई कोर्टों में चले जाइए, तो लोग ढूंढते हैं किस सीनियर एडवोकेट को खड़ा किया जाए, किस एडवोकेट को खड़ा किया जाए। उन्होंने कहा उनका उनका रिश्तेदार है, ये उसकी शक्ल देख के करते हैं, वो उनके सीनियर रहे, वो उनके जूनियर रहे, इसी में इनके पिता उनके सीनियर थे, वो उनके जूनियर हैं और एक दूसरे को जानते हैं, इनको खड़ा कर लो, उनका खड़ा कर लो। इस तरह की इस तरह की मैथमेटिक्स पूरे देश में चलती है।
और पूरे देश में जो जो जजेस के बच्चे हैं, सीनियर एडवोकेट के बच्चे हैं या रिटायर्ड जजेस के बच्चे हैं, उनकी प्रैक्टिस में भी ये प्रभाव पड़ता है, उनके जजमेंटों में भी ये प्रभाव लोगों को देखने को मिलता है। क्या करेंगे इस नेपोटिज्म को, कैसे ख़त्म किया करा जाएगा? देश में एक बड़ा इलस्ट्रेशन सुशांत सिन्हा वाला आया और वो पूरे देश ने, सुशांत सॉरी सुशांत सिंह का आया, वो पूरे देश ने देखा कि क्या हुआ। फिर नेपोटिज्म के खिलाफ बॉलीवुड लग गया, नेपोटिज्म के फेवर में बॉलीवुड लग गया, लंबे समय तक चलता रहा, फिर पता नहीं कहाँ चला गया। सुप्रीम कोर्ट के इस स्टैंड में कि ये Collegiom प्रोटेक्ट रहना चाहिए, ये बात को अभी तक लॉयर्स ने नहीं कहा था, केवल सरकार के लॉयर्स या सरकार की तरफ से संवैधानिक पदों पर बैठे लोगों ने कहा था। अभी कपिल सिब्बल जी का स्टेटमेंट आ गया। कपिल सिब्बल जी ने साफ साफ कहा, उन्होंने कहा कि कोर्ट का भगवाकरण नहीं होने देंगे। माँ समझ नहीं आया कि नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन अगर एक अलग सेपरेट कमीशन बैठेगा जिसमें कि लीडर ऑफ अपोजिशन भी बैठेगा, बैठना था, जिसमें तीन कंपेनियन सीनियर जजेस बैठने थे, केवल प्रधानमंत्री और लॉ मिनिस्टर की, मतलब चार तो अपोजिशन के थे ही, चार तो थे ही, तीन सुप्रीम कोर्ट के जज और चौथे लीडर ऑफ अपोजिशन सोनिया गांधी बैठ सकती थी। प्राइम मिनिस्टर और लॉ मिनिस्टर की वहां बैठने मात्र से भगवाकरण कैसे दिखाई पड़ गया कपिल सिब्बल को पता नहीं। अब इंडिपेंडेंट ऑफ जुडिशरी के नाम से बहुत सारे लॉयर्स जिनकी प्रैक्टिस अच्छी तो नहीं चल रही है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की अगर कुछ दया हो जाए या कोर्टों की कुछ दया हो जाए तो उनकी प्रैक्टिस अच्छी चल सकती है। हम सब देख ही रहे हैं कि कपिल सिब्बल लंबे समय से सारे केसेस उनके निगेटिव जा रहे हैं, लेकिन फिर भी लोगों को आस उनसे ही रहती है, जो विरोधी हैं उनको कपिल सिब्बल दिखाई देते हैं। कपिल सिब्बल साहब लगातार केस लड़ ही रहे हैं और निगेटिव भी जा रहे हैं उनके ऑर्डर्स, लेकिन कैसे पॉजिटिव हों और कोर्ट की सिंपैथी कैसे उनको मिले, इसकी टैक्टिक्स तो हमारे देश में प्रैक्टिस करने वाला हर एक लॉयर जानता ही है। इसलिए उसके लिए उन्होंने स्टेटमेंट देना इन फेवर शुरू कर दिया है और कहा कि independent of judiciary fundamental principle है, इसको प्रोटेक्ट करना ही चाहिए। लेकिन जगदीप धनखड़ साहब ने जो कहा था वो ये कहा था, we the people of India is the basic of the basic structure. जो बेसिक स्ट्रक्चर थ्योरी की बात सब करते हैं उसका भी बेसिक अगर कुछ है तो वो we the people of India. We the people of India में से कितने लोग चुनकर जाएंगे, कैसे पहुंचेंगे, कैसे जाएंगे, पता नहीं, कोई व्यवस्था नहीं है। पांच लोग बैठकर ये तय करेंगे कि देश में इतनी सारी अदालतें जो हायर कोर्ट की अदालतें हैं, जिनको लॉर्डशिप मिलती है, जिनको महाभियोग से हटाया जा सकता है, जिनके खिलाफ कोई कोई चार्ज लगाया ही नहीं जा सकता है, और महाभियोग लगाते समय भी अगर एक हाउस उसको क्वालिफाई कर देता है तो उस हाउस के क्वालिफाई करने के बाद सुप्रीम कोर्ट के एक कमीशन के पास जाएगा, कमीशन उसको क्लैरिफाई करेगा, तभी दूसरे हाउस में उसको रखा जा सकता है और रखने के बाद अगर वो वहाँ से पास हो जाता है तभी महाभियोग माना जाएगा। दुर्भाग्य से हमारे देश में आज तक एक भी जजेस का महाभियोग नहीं हो पाया। लाए तो बहुत सारे गए लेकिन हो नहीं पाया। क्यों? क्योंकि वो प्रोसीजरल मैकेनिज्म पूरी हो नहीं पाती और जिनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के पैनल ने भी अप्रूवल दे दिया उनसे फिर इस्तीफा मांग लिया गया, वो इस्तीफा देकर चले गए। कुल मिलाकर उनके खिलाफ महाभियोग हो नहीं पाया, कार्रवाई नहीं हो पाई। ये हमारे देश की प्रोसीडिंग है। तो जिनके खिलाफ केवल महाभियोग लाया जा सकता है उनकी इनकैपेसिटी को लेकर कुछ नहीं कहा जा सकता है, उनकी जो अक्षमताएँ हैं उनको लेकर नहीं कहा जा सकता, उनके मिसबिहेवियर को लेकर कोई कार्रवाई नहीं हो सकती है। ऐसा प्रोटेक्शन तब मिलने वाले जजेस के अपॉइंटमेंट को लेकर पाँच जजेस, सीनियर मोस्ट जजेस का एक Collegiom बैठता है। वो Collegiom तय करता है कि भाई किसको अपॉइंट करना किसको नहीं, और साथ में उन्होंने ये कह दिया कि now the President of India is bound to bound to accept the recommendations. जबकि कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 124 के जो प्रोविजन हैं उन प्रोविजंस में साफ लिखा है कि now the President of India is entitled to appoint the जजेस after the consultation with the Chief Justice of India, केवल एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। अब जो कंसल्टेशन का मतलब होता है वो इफेक्टिव कंसल्टेशन, बाइंडिंग कंसल्टेशन नहीं होता। आपकी राय हमने मांगी, मिल गई, ठीक है। मैं मानता हूं कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इसमें कुछ गड़बड़ कर सकते हैं क्योंकि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर एक पार्टिकुलर पार्टी की होती है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की रिकमेंडेशन मानने के लिए प्रेसिडेंट बाध्य होता है, इसलिए गड़बड़ हो सकती है। लेकिन जब एसपी गुप्ता के केस में ऑनरेबल जस्टिस सुब्बा राव ये कहें कि independent appointment is not a, not a judicial appointment is an executive function, it's not a judicial function, and judiciary is not the executive. That is why there is a need to form a independent judicial appointment commission on, on the lineup of Australian Appointment Commission. So in whatever manner the Australia is appointing the person as a judge and they having an independent commission, on the same manner India must have to do so. ये कहा गया था। उसी को ध्यान में रखते हुए मनमोहन सिंह की सरकार के वो उसी को ध्यान में रखते हुए बाद की सरकार में मुझे लगता है कि जहाँ तक मुझे याद है नरसिंह राव सरकार हुआ करती थी, कौन एक, एक जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन आया भी था, उसका, उसका, उसका प्रारूप भी आया था, लेकिन वो चूंकि स्थायी सरकारें नहीं थी इसलिए वो पास नहीं हो पाया। चूंकि 1989 के बाद 2014 तक कोई ऐसी दमदार सरकार, दमदार मतलब, मतलब जिसके पीछे जनता खड़ी हो, ऐसी कोई सरकार बैठी नहीं, सब मिलीजुली सरकारें थी, इसलिए वो कोई हिम्मत ही नहीं कर पाए कि वो अपॉइंटमेंट कर देंगे या ये कमीशन बना देंगे। परिणाम ये निकला कि 2014 में मोदी सरकार आते ही उन्होंने जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन बना दिया, जो कि 1982 की रूलिंग में था और ये कहा गया था, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कहा गया था, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के द्वारा कहा गया था कि जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन बनाइए। लेकिन उस जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन को इंडिपेंडेंट ऑफ जुडिशरी के नाम से ऑनरेबल जस्टिस केहर की अदालत ने अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया। अब सुप्रीम कोर्ट के कई एडवोकेट, सीनियर Advocates, मैं अगर दूसरे शब्दों में कहूं जिनकी वकालत चमकाना चाहते हैं या जो कोर्ट के सामने गुड फेथ होना दिखाई देना चाहते हैं, ऐसे श्रीमान अरविंद दत्तार जी का भी एक इंटरव्यू लाइव लॉ ने कर दिया, द वायर के दू, दूसरे प्रोडक्ट ने। और उन्होंने भी कह दिया, जब उनसे कहा गया कि नेपोटिज्म के आरोप लगते हैं तो उनका जवाब बड़ा सुंदर था। उन्होंने कहा भाई जज का बच्चा जज नहीं बनेगा तो क्या बनेगा, लॉयर का बच्चा लॉयर नहीं बनेगा तो क्या बनेगा, डॉक्टर का बच्चा डॉक्टर नहीं बनेगा तो क्या बनेगा। मैं समझ ही नहीं पाया कि हमारे देश में कब से जजेस जज पैदा करने लगे, कब से डॉक्टर डॉक्टर पैदा करने लगे, कब से वकील वकील पैदा करने लगे, मैं समझ ही नहीं पाया। अब उन्होंने जब थोड़ा सा उसको मेकअप किया तो मेकअप करने के बाद if the person having some qualifications, if the person having the talent, then he must be go there. अब 200 परिवार में ही टैलेंट है, बाकी में टैलेंट नहीं है, ये तो बड़ी मुश्किल बात है, ये थोड़ा स्वीकार करना मुश्किल है। मोदी जी एक ऐसे प्रोडक्ट हैं जो चाय वाले के परिवार से उठकर प्रधानमंत्री बन सकते हैं, लेकिन जुडिशरी में भी ऐसे इलस्ट्रेशन मिलते हैं, नो डाउट, लेकिन क्या रिफॉर्म की आवश्यकता नहीं है? ऐसे सुप्रीम कोर्ट के जो Advocates हैं उन Advocates ने भी अब इस बात का मोर्चा खोल दिया है कि धनखड़ साहब जो कि सुनिए सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट हैं और पहले मिनिस्टर भी रहे हैं, अभी गवर्नर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्टों पर रहे हैं, उनके स्टेटमेंट को क्रिटिसाइज करना ओपन फोरम पर शुरू कर दिया है by either way by the interview और सम अदर वेज। और अब सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट के जजेस बोल रहे थे, उसके अलावा भी honourable chief justice of India ने स्टेटमेंट दे दिया है, his father and family sacrifices to give the education to them. अब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हुआ करते थे उनके पिताजी, और उन चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने अपने बच्चे को पढ़ाने के लिए सेक्रीफाइस किया। ये भैया हमारा देश कितना ज़्यादा बैकवर्ड है कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, भारत के चीफ जस्टिस को भी अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए सेक्रीफाइस करना पड़ता है। प्रणाम है ऐसे राष्ट्रवादी लोगों को जो इतनी मुश्किलों के तहत चीफ जस्टिस बन गए और अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए उन्होंने बड़ी मशक्कत करनी पड़ी, बड़ा कुछ करना पड़ा। अब इस व्यू को बदलने के लिए यह भी कहा गया कि भाई we are the protector of the citizens human right, that is why you must have to believe. अब चूंकि देश में ये चल गया है कि विश्वास कैसे करें, क्यों विश्वास की बात ये नहीं, जजमेंट तो ठीक होंगे और जजमेंट का रीजनिंग हो सकती है, सब कुछ हो सकता है, लेकिन ये जो पॉइंट नेपोटिज्म का है, ये जो पॉइंट परिवारवाद वंशवाद का है, ये जो पॉइंट अपने ही द्वारा अपॉइंटमेंट रिपब्लिक होते हुए भारत में है, वो रिपब्लिक का शब्द का मतलब इंटरप्रिटेशन क्या ऑनरेबल कोर्ट के ऊपर लागू नहीं होता। Talented person are born in only in the in in the talented family. अब वो Advocates का कहना ये कि भैया वो ग्रोन अप होते हैं, उसी माहौल में पढ़ते हैं, उसी माहौल में चलते हैं, उसी माहौल में, इसलिए उनको पास वो नॉलेज होती है, वो उनके पास ये होता है, इसलिए वो जज बन जाते हैं, तो उनको रोका नहीं जाना चाहिए। ये बात अब एक बड़े आंदोलन स्वरूप में आ गई है। मुझे बिल्कुल वैसे ही किसी ने मुझे लिखा था कल कि article 370 35 capital A, 35 capital A was not the part of the constitution but it was in implementation in Jammu Kashmir. और उसी आधार पर जम्मू कश्मीर ये कहता था कि we are something else and we are separate because we have article 35 capital A. ये बात जब, जब, जब जम्मू कश्मीर ने कहना शुरू किया तो इन द सेम मैनर उन सज्जन का कहना था honourable Supreme Court also formed a law like article 35 capital A and that is not in the provision of the constitution but it is in law. Article 35 capital A constitution में नहीं लिखा था लेकिन फिर भी वो कानून था। So in the same manner the nothing is the collegium like provisions in the constitution, but it is in law because the Supreme Court is recognizing it, it as a law, and Supreme Court formed the law for their own self. The power of the parliament was superseded by the Supreme Court in that matter. So how we will accept it, how we can understand it, I don't know. But I knows only the one thing, that the both parties, both parties means in the defense of the collegium system, the, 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 the advocates are forwarded themselves and the judges are already, uh, uh, restricting, the judges was already, uh, protecting the collegium system, but now the advocates is also entered to protect these things. कहाँ जाएगी ये लड़ाई, कैसे होगी? अब तो मुझे लगता है जब एक ही फ्रेटर्निटी के अंदर दो ग्रुप बन गए हों, एक दूसरे के आमने सामने हों, then the public is entitled to decide. जनता को डिसाइड करना चाहिए। आप सभी को बोलने का अधिकार है, आपको क्या अच्छा लगता है, आपको क्या सही लगता है। आप इस लेक्चर को अगर 10 लाख लोगों को सुनवा सकते हैं और इस पर 5 लाख लोग लिख सकते हैं, तो मुझे लगता है ये बात पूरे देश को समझ आनी चाहिए कि what is the need of this country.
How we will do the reform in this country, and there is a need to do the reform in each and every field in the country, including the judiciary. जैसे मैंने कल भी कहा था कि मोदी सरकार ने मिशन कर्मयोगी के तहत जो टॉप पोस्टों पर प्रमोशन दिए हैं, उन तिहत्तर सेवेंटी थ्री ऑफिसर्स में से केवल 33 IAS ऑफिसर्स हैं, बाकी 40 नॉन IAS फील्ड से आए, जो कि एक लंबे समय से डिमांड थी। On the basis of the talent, each and every person is entitled to get the post. So किसी भी माध्यम से वो पब्लिक सर्वेंट बने हों, वो IAS नहीं भी हैं तो भी अगर उनके अंदर टैलेंट है, एक्सपीरियंस उन्होंने अपना एक्सप्लोर कर लिया है, तो फिर क्यों नहीं वो उस डिपार्टमेंट के चीफ, चीफ सेक्रेटरी बन सकते हैं, क्यों नहीं उस डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी बन सकते हैं, क्यों नहीं मिनिस्टर के ओएसडी बन सकते हैं। These all things are in consideration in India. Why not the judiciary can be considered to be reformative in India. Thank you very much. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।